दोस्तों नमस्कार, hindi ki bindi चैनल पर आप सबका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे ऐसा मुझे विश्वास है। तो आइए आज हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य में कुछ नई बातें सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा बारह की हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा के फणीश्वरनाथ रेणु द्वारा लिखे गए पाठ संवदिया कहानी से संबंधित। इस वीडियो में हम संवदिया कहानी का वाचन करेंगे और उसका अर्थ और भाव समझाएंगे। इससे पहले हम एक वीडियो और बना चुके हैं जिसमें फणीश्वरनाथ रेणु का और संवदिया कहानी का सार हम बता चुके हैं, उनका परिचय दिया है हमने लेखक का। अब आगे की वीडियो हम जो भी दो या तीन वीडियो बनेंगी उनमें इस कहानी के बारे में बताएंगे, इसका वाचन करते हुए। तो आइए प्रारंभ करते हैं वीडियो। उससे पहले निवेदन आपसे है कि यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। संवदिया, फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा लिखी गई कहानी। हर गोविंद को अचरज हुआ तो आज भी किसी को संवदिया की जरूरत पड़ सकती है। इस ज़माने में जबकि गांव-गांव में डाकघर खुल गए हैं, संवदिया के मार्फत संवाद क्यों भेजेगा कोई? आज तो आदमी घर बैठे ही लंका तक खबर भेज सकता है और वहाँ का कुशल संवाद मंगा सकता है, फिर उसकी बुलाहट क्यों हुई? संवदिया मतलब किसी को आप लिख करके या बता करके संदेश दे दीजिए, उस व्यक्ति तक बात पहुंचा दीजिए, वो संवदिया है, यानी कि संवाद करने वाला, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच संवाद को स्थापित करने वाला। तो यहाँ पर कहानीकार छोटा सा परिचय दे रहे हैं, संवदिया की जरूरत आज की तारीख में किसी को है नहीं, चूँकि डाकघर खुल गए हैं। कहानी आज़ादी से पहले की लिखी हुई है लगभग लगभग, तो उस समय की बात है। अन्यथा आज तो आप जानते हैं कि इंटरनेट के माध्यम से और मोबाइल के माध्यम से चीज़ें और बदल गई हैं। इसमें संवाद की आवश्यकता, चिट्ठी पत्री की आवश्यकता, डाकघर की आवश्यकता, डाकिए की आवश्यकता भी ख़त्म कर दी है। व्हाट्सएप से, फेसबुक से, मैसेंजर से, मेल से आप तुरंत संवाद भेज सकते हैं, बात कर सकते हैं। हरगोविंद बड़ी हवेली की टूटी ड्योढ़ी पाकर पार कर अंदर गया।
सदा की भांति उसने वातावरण को सूंघ कर संवाद का अंदाज़ा लगाया। ये उसकी एक कला है एक तरह से, जो व्यक्ति जो कार्य करता है उसमें धीरे धीरे निपुण हो जाता है और उसमें अभ्यस्त हो जाता है, उस कार्य के बारे में जानता है। निश्चय ही कोई गुप्त समाचार ले जाना है, चाँद सूरज को भी नहीं मालूम हो, परेवा पंछी तक न जाने, यानी किसी को आभास नहीं हो कोई ऐसा संदेश शायद लेकर के हवेली से कहीं दूसरी जगह जाना है, ऐसा आभास उसको आते हुए हुआ। पाँव लागी बड़ी बहुरिया, नमस्कार किया। बड़ी हवेली की बड़ी बहुरिया ने हर गोविंद हर गोविंद को पीढ़ी दी और आंख के इशारे से कुछ देर चुपचाप बैठने को कहा। पीढ़ी यानी कि एक तरह से चारपाई का बहुत छोटा पार्ट, छोटा हिस्सा, लगभग दो बाई दो का एक छोटा हिस्सा होता है, लगभग आधे फुट ऊंचा और दो बाई दो उसकी लंबाई चौड़ाई की बनी हुई एक छोटी चारपाई, उसे पीढ़ा बोलते हैं, पीढ़ी बोलते हैं। बैठ गया। बड़ी हवेली अब नाम मात्र को ही बड़ी हवेली है, जहाँ दिन रात नौकर नौकरानियों और जन मजदूरों की भीड़ लगी रहती थी, वहाँ आज हवेली की बड़ी बहुरिया अपने हाथ से सूपा में अनाज लेकर फटक रही है। यानी कि पहले यह एक तरह से व्यंग है, जो लोग राजा महाराजा थे, बड़े लोग थे, उनके यहाँ बहुत सारे लोग काम करते थे, मजदूर नौकर चाकर वगैरह, और बहुत ठाठ बाट थे। लेकिन धीरे धीरे लोगों की समझ में आ गया कि इस तरह की प्रताड़ना झेलनी नहीं है। और दूसरा, बड़े लोगों ने भी अनाचार अत्याचार करने प्रारंभ कर दिए, तो लोग उनसे दूर होते चले गए और इन्होंने आम जनता के बारे में बहुत कम सोचा, तो ये बड़ी हवेलियाँ एक तरह से खाली हो गई। तो बड़ी हवेली की बड़ी जो बहू है वो अपने हाथ में, सूप का मतलब होता है छाछ जिससे अनाज साफ़ करते हैं, उससे अनाज साफ़ कर रही हैं। तो एक तरह से यहाँ व्यंग है कि बड़ी हवेली अर्थात बड़े लोगों के कारनामे किस तरह से बदले, जिसके कारण उन्हें अपना नुकसान झेलना पड़ा और आम लोग अपने अपने काम पर लग गए। इन हाथों में सिर्फ मेहंदी लगाकर ही गांव की नाइन परिवार पालती थी, कहाँ गए वे दिन, हर गोबिंद ने लंबी सांस ली। अर्थात जिन हाथों से आज ये अनाज साफ कर रही हैं, उन हाथों में सिर्फ मेहंदी लगती थी, वो भी गांव की नाइन लगाती थी, और उस मेहंदी लगाने के एवज में उनको मेहनताना मिलता था। बड़े भैया के मरने के बाद ही जैसे सब खेल खत्म हो गया। तीनों भाइयों ने आपस में लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया। ये एक बड़ी समस्या आमतौर पर बड़े घरानों से लेकर छोटे घरानों में पनपी, आपस में विवाद, ज़मीन का, जायदाद का, धन का, और जिसके कारण कि सब धीरे धीरे बिखरता चला गया संयुक्तता के विपक्ष में।
रैयतों ने ज़मीन पर दावे करके दखल किया, फिर तीनों भाई गांव छोड़कर शहर में जा बसे। रह गई बड़ी बहुरिया, कहाँ जाती बेचारी। भगवान भले आदमी को ही कष्ट देते हैं। अब सब चले गए लेकिन वो यहीं रह गई। और एक तरह से ये भी बड़ा ही अच्छा वाक्य है कि भगवान भले आदमी को ही कष्ट देते हैं। दरअसल चूंकि वो छल कपट बेईमानी नहीं जानता, तो वो जो सहज स्वभाव से उसके हिस्से में सुख या दुख आते हैं उन्हें वहन करता हुआ जाता है। इसलिए कई बार लगता है भला आदमी ज़्यादा कष्ट सहन करता है, नहीं तो एक घंटे की बीमारी में बड़े भैया क्यों मरते। यानी कोई उपाय कोई इलाज उनका हो सकता था लेकिन संभवतः नहीं करवा पाए। बड़ी बहुरिया की देह से जेवर खींच छीन कर बंटवारे की लीला हुई थी। हर गोबिंद ने देखी है अपनी आंखों से द्रौपदी चीर हरण लीला। बनारसी साड़ी को तीन टुकड़े करके बंटवारा किया था निर्दय भाइयों ने, बेचारी बड़ी बहुरिया। अब यहाँ पर एक तरह से जैसा कि महाभारत में चीर हरण का, द्रौपदी चीर हरण का वर्णन है, वैसी ही लीला यहाँ पर हर गोबिंद ने बड़ी बहुरिया के साथ में होती हुई देखी थी। अर्थात हर चीज़ का बंटवारा कर दिया, बनारसी साड़ी को भी, कपड़ों को भी तीन टुकड़ों में बांट दिया। अब जानते हैं आपकी इस तरह से कपड़ों को तीन टुकड़ों में बांटने पर उसका उपयोग क्या रह जाएगा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि चीज़ों को छिन्न भिन्न कर दिया गया, सही अनुपात में और सही तरीके से नहीं न्याय हो पाया। गांव की गोदियाइन बूढ़ी न जाने कब से आंगन में बैठकर बड़बड़ा रही थी। उधार का सौदा खाने में बड़ा मीठा लगता है और दाम देते समय मोदी आइन की बात कड़वी लगती है। मैं आज दाम लेकर ही उठूंगी। ये बहुत स्वाभाविक रूप से एक कथा है, सॉरी कहावत है कि जब आप उधार कोई चीज़ लेते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन उसको चुकाना पड़ता है तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है और सामने वाला जब मांगता है तो बड़ा बुरा सा लगता है। बड़ी बहुरिया ने कोई जवाब नहीं दिया। हर गोविंद ने फिर लंबी सांस ली। जब तक यह मोदियाइन आंगन से नहीं टलती, बड़ी बहुरिया हर गोविंद से कुछ नहीं बोलेगी। वह अब चुप नहीं रह सका। मोदियाइन काकी बाकी बकाया वसूलने का यह काबुली कायदा तो तुमने खूब सीखा है। यानी कि मोदियाइन कुछ पैसे जो बाकी थे वो लेने आई थी, तो उसके लिए वो कह रहे हैं कि आपने जो ये बकाया वसूल करने का सलीका है ये बड़ा अच्छा सीखा है। काबुली कायदा सुनते ही मोदी आइन तमक कर खड़ी हो गई। चुप रहे मुझों से निमोछिए। क्या करूं काकी, भगवान ने मूछें दाढ़ी दी नहीं, न काबुली आगा साहब की तरह गुलजार दाढ़ी।
निमोछे यानी कि जिसके मूछ न हो। ग्रामीण परिवेश में और ख़ास तौर से आज़ादी के कुछ वर्षों बाद और उससे पूर्व पुरुष की मूछ मूछ और दाढ़ी अपने आप में एक शान हुआ करती है। और ये कटाक्ष है मतलब नए ज़माने पर आधुनिकता के दौर में एक वो नहीं रख रहे हालाँकि व्यक्ति की अपनी इच्छा है, लेकिन फिर भी एक पहचान उसकी है। जैसे कि स्त्रियों के केश लंबे सुंदर घने बाल उसकी सुंदरता है, उसका एक सौंदर्य का आभूषण है, ऐसे ही पुरुषों का भी वो एक आभूषण है एक तरह से। फिर काबुली का नाम लिया तो जीभ पकड़ कर खींच लूँगी। हर गोविंद ने जीभ बाहर निकाल कर दिखलाई, अर्थात खींच ले। पाँच साल पहले गुल मोहम्मद आगा उधार कपड़ा लगाने के लिए गाँव में आता था और मोदी आइन के ओसारे पर दुकान लगाकर बैठता था, यानी कि उसके चबूतरे पर घर के बाहर। आगा कपड़ा देते समय बहुत मीठा बोलता और वसूली के समय ज़ोर जुल्म से एक का दो वसूलता। ये भी एक तरह से बड़ा कटाक्ष है, ख़ास तौर से सामंती दौर में जब राजा महाराजाओं का प्रशासन था तो वो लोग ऐसे ही वसूल करते थे। तो जो प्रतिष्ठित पैसे वाले लोग हैं वो इस तरह से काम करते थे, उन पर एक तरह से कटाक्ष है, व्यंग है। एक बार कई उधार लेने वालों ने मिलकर काबुली की ऐसी मरम्मत कर दी कि फिर लौटकर गाँव में नहीं आया। लेकिन इसके बाद ही दुखनी मोदियाइन लाल मोदियाइन हो गई, अर्थात उसको क्रोध आने लग गया। काबुली क्या काबुली बादाम के नाम से भी चिढ़ने लगी मोदियाइन। गाँव के नाचने वालों ने नाच में काबुली का स्वांग किया था, तुम हमारा मुल्क जाएगा मोदियाइन, हम काबुली बादाम पिस्ता अखरोट खिलाएगा। यानी कि काबुली वाले के नाम से चिढ़ने लग गई, लोग उसे चिढ़ाने का प्रयास भी करने लग गए। मोदियाइन बड़बड़ाती गाली देती हुई चली गई तो बड़ी बहुरिया ने हर गोविंद से कहा, हर गोविंद भाई तुमको एक संवाद ले जाना है, आज ही बोलो जाओगे नहीं। उसके जाने के बाद उन्होंने अपनी बात रखी। तो विद्यार्थियों, आज का वीडियो यहीं तक हम रखते हैं, क्योंकि 10 मिनट हो गए हैं, हम इससे ज़्यादा वीडियो लंबा बना नहीं सकते क्योंकि आप लोगों को दिक्कत होती। तो शेष पार्ट अगले वीडियो में आप लगातार देखते रहें, विजिट करते हैं चैनल पर। आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम उसका समाधान करेंगे और चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।